Hey guys, we are back with another video. और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं सामाजिक विज्ञान का शिक्षा शास्त्र का पार्ट तीन। ठीक है, मैं ऑलरेडी शुरू करवा चुकी हूँ। बी एस ब्लूम की टेक्सोनॉमी हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस करी थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो फटाफट से देख लेना, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं robert miller approch. ठीक है, हिंदी में कहेंगे आप robert miller upagamRobert miller upagamRobert mager upagamRobert mager, और दूसरा हम पढ़ेंगे यहाँ पर robert mager upagamRobert mager। देखिए, ठीक है, इनके मैंने नोट्स बना लिए हैं ताकि आपको इजीली समझ आए। बुक में बहुत सारा दे रखा है, आपको टाइम लगेगा पढ़ने के लिए और एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बीएड से रिलेटेड हर तरह का इन्फॉर्मेशन और कंटेंट मिलता रहता है। ठीक है, रेड कलर के बटन को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लेना। बिना किसी देरी के करते हैं आज का ये टॉपिक शुरू। तो यहाँ पर आपको लिखा दिख रहा है रॉबर्ट मिलर, ठीक है, इसके नीचे लिखा है शिक्षण उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने की विधि। लास्ट क्लास में हमने बी एस ब्लूम को पढ़ा, ठीक है, अब इनको पढ़ेंगे रॉबर्ट मिलर को। तो सबसे पहले जान लेते हैं कौन है Robert Miller. Doctor Robert B Miller ने उन्नीस सौ बासठ में उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने के लिए एक विधि प्रस्तुत की। ठीक है, कब? उन्नीस सौ बासठ में, आपको याद रखना है। मिलर की विधि का विकास एयरफोर्स की ट्रेनिंग के दौरान हुआ। ठीक है, एयरफोर्स की ट्रेनिंग के अनुसंधान के दौरान हुआ। मिलर ने केवल मनोगत्यात्मक क्रियात्मक उद्देश्यों को ही व्यवहारिक रूप में लिखा। ठीक है, जैसे कि हमने देखा बी एस ब्लूम ने क्या किया था, ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक तीनों तरीके के उद्देश्यों के बारे में चर्चा की अपने उद्देश्य लिखने की विधि में। लेकिन अगर बात हो रही है रॉबर्ट मिलर की तो आपको याद रखना है इन्होंने केवल और केवल क्रियात्मक उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने की विधि बताई। ठीक है, और आगे देखिए इसमें मनोगत्यात्मक हो, मनोशारीरिक हो या फिर क्रियात्मक, तीनों एक ही चीज़ें हैं, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो क्रियात्मक को उद्देश्यों को लिखने के लिए कार्यपरक क्रियाओं का प्रयोग सहायक होता है, ऐसा किसने कहा है? रॉबर्ट मिलर ने। तो इतनी चीज़ आप नोट कर लेंगे, साथ के साथ आपको आइडिया हो जाएगा कौन थे, कब इन्होंने विकास किया इस चीज़ का, ठीक है, किस किस पर कार्य किया और किस पर नहीं किया, यहाँ से आपको क्लियर हो जाता है। आगे बढ़ेंगे, इसमें लिखा है शिक्षण उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने के चरण। ठीक है, अब स्टेप्स भी होंगे लिखने के, तो सबसे पहले क्या है इनके स्टेप में, शिक्षक को सर्वप्रथम आवश्यक क्रिया के संकेत या अनुमान का वर्णन करना चाहिए। ठीक है, सबसे पहले टीचर क्या करेगा, जो भी अनुक्रिया की जाने की जानी है या फिर एक्टिविटी की जानी है उसके जो आवश्यक संकेत हैं उनका वर्णन करना स्टूडेंट के आगे। ठीक है, पहला स्टेप यही है। दूसरा, इसमें संकेत या उद्दीपक विशेष का वर्णन दिया जाना चाहिए। ठीक है, अब संकेत डिसाइड हो गए, संकेतों का वर्णन हुआ था। यहाँ पर जो मेन मेन मुख्य बिंदु हैं उन पर चर्चा की जाएगी, थोड़ा डीप में जाके संकेत और उद्दीपक पे। ठीक है, ये सेकंड स्टेप है। थर्ड में क्या होगा, उस नियंत्रण वस्तु का वर्णन करना चाहिए जिससे संक्रिया बनाना है। ठीक है, यहाँ पर तीन स्टेप्स आपको क्लियर हो जाते हैं। इसके बाद हम अगला स्टेप देखेंगे यहाँ पर दूसरी तरफ। ठीक है, संपन्न की जाने वाली क्रिया का विवरण दिया जाना चाहिए, ठीक है, जो क्रिया की जानी है उसका भी विवरण देना चाहिए स्टूडेंट्स को। अंत में अनुक्रिया के संकेत की पर्याप्तता या पृष्ठ पोषण को स्थान दिया जाना चाहिए। लास्ट में आता है फीडबैक। तो ये पांच पॉइंट्स को आप नोट कर लीजिएगा और ध्यान भी रखिएगा। अब समझते हैं एग्जाम्पल की सहायता से, ठीक है। एक एग्जाम्पल लिया, रेलवे सिग्नल के हरे रंग में होते ही, ठीक है, मान लीजिए एक रेल है और रेलवे सिग्नल की बात हो रही है, तो हरे रंग में होते ही क्या होता है, ड्राइवर ने सीटी देना और ट्रेन को अपनी पूर्व निश्चित दिशा में आगे की ओर बढ़ाना सीख लिया। ये तो आपको पता ही है, जब ग्रीन सिग्नल मिलेगा तो इसका मतलब है ट्रेन को अपनी डायरेक्शन में पहुंचना है, ठीक है, जो कि पहले से निर्धारित होता है। तो यहाँ पर इस वाले एग्जाम्पल को इनके चरणों के, चरणों में डिवाइड करेंगे जो इन्होंने दिए हैं अपने इस उपागम के, ठीक है। कैसे करेंगे देखिए ज़रा। सिग्नल के हरे रंग में होते ही संकेत मिला, ठीक है, जो उत्प्रेरक उत्प्रेरणा देने की परिस्थिति है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, जैसे ही ग्रीन सिग्नल दिया गया है इसका मतलब क्या दे दिया गया है, इंडिकेशन, उत्प्रेरक, ताकि आगे जो है एक्टिवेशन हो, एक्टिविटी हो, अनुक्रिया हो, इसके लिए संकेत दिया, ठीक है। इसी की बात करते हैं सबसे पहले रॉबर्ट मिलर। फिर ड्राइवर का सीटी देना या सिग्नल के हरे रंग में होते ही, ठीक है, सीटी दी ड्राइवर ने और सिग्नल का हरा रंग होना क्या है, उत्प्रेरक की अनुक्रिया है। अंत में क्या हुआ, रेलगाड़ी का निश्चित दिशा में आगे की ओर बढ़ना फीडबैक। तो कुछ इस तरीके से रॉबर्ट मिलर के इस अप्रोच को, इस उपागम को आप इस एग्जाम्पल की सहायता से तीन भागों में बांटकर समझ सकते हैं, ठीक है। पहले वाले में आपने पांच चरण पढ़े, वो भी आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। बस इतना क्लियर करके चलिए कि क्या है इंडिकेटर, क्या है एक्टिवेशन और क्या है फीडबैक, ठीक है। आगे बढ़ेंगे इसमें और यहाँ पर आपको लिखा दिख रहा है मनोगत्यात्मक पक्ष के उद्देश्य के लिए, ठीक है। रीड कर रही हूँ थोड़ा सा, अगर आपको नहीं समझ आए तो आ, सुन करके समझ लीजिएगा। मनोगत्यात्मक पक्ष के उद्देश्यों के लिए कार्यपरक कार्यसूचक क्रियाओं की सूची। तो यहाँ पर एक आपको टेबल देखने को मिलेगी, देखिए मैं दिखा देती हूँ, यहाँ से शुरू होगी है और कुछ इस तरीके से देखिए आगे बढ़ती चली जाएगी। तो ये जो कार्य सूचक हैं ये किसने दिए हैं, रॉबर्ट मिलर ने दिए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये लेते हैं सहज क्रियात्मक अंग संचालन, इंग्लिश में कहें तो रिफ्लेक्स मूवमेंट, ठीक है, रिफ्लेक्स मूवमेंट। और इसके कार्य सूचक क्या हो जाएंगे, सहज क्रियात्मक अंग संचालन के, सीधा करना, काटना, झटका देना, ढीला करना, फैलना, लंबा करना, छोटा करना, कड़ा करना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आ जाएंगी इसमें। भाई जब क्रिया हो रही है, अंग संचालन हो रहा है, तो ये अंग संचालन से ही तो होगी ये सारी क्रियाएं। तो इसलिए रॉबर्ट मिलर ने क्या किया है, कार्यपरक कार्यसूचक क्रियाएं दी हैं, किसके अंतर्गत, सहज क्रियात्मक अंग संचालन के अंतर्गत, ठीक है। दूसरा महत्वपूर्ण इसका पद है देखिए यहाँ से आधारभूत अंग संचालन, तो इसमें क्या क्या आ जाएगा बेसिक फंडामेंटल मूवमेंट में। ये अगला स्टेप है, इसको याद रखिएगा आप। और इसमें आ जाएगा पकड़ना, चलना, दौड़ना, पहुंचना, पीना, घुटनों के बल चलना, कूदना, पकड़ना, रेंगना, ठीक है। थर्ड पॉइंट यहाँ पर इन्होंने दे रखा है शारीरिक विशेषताएं, इंग्लिश में कहें तो फिजिकल एबिलिटीज़, शारीरिक योग्यताएं यानी कि फिजिकल एबिलिटीज़। और इसके अंतर्गत आ जाएगा सहन करना, व्यवहार करना, इसको नोट करते जाइएगा आप साथ के साथ, बढ़ाना, सुधारना, शुरू करना, रोकना, सहारा देना और झुकाना, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ क्लियर हो गई आपको। अगला है इसमें प्रत्यक्षीकरण योग्यताएं यानी कि परसेप्चुअल एबिलिटीज़, इसके अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी, संतुलन करना, खोजना, स्मृति चित्रण, अन्वेषण करना, पकड़ना, ठीक है। प्रत्यक्षीकरण हो रहा है एक तरीके से, परसेप्शन हो रहा है बच्चे को, फेंकना, लिखना, छूकर देखना, सूंघकर, सुनकर पहचानना, खाना, तो इन चीज़ों से क्या हो जाएगा, प्रत्यक्षीकरण होगा, ठीक है। अभी आगे कहते हैं कौशल युक्त संचालन, तो इन्होंने इसमें कौन-कौन से कार्यसूचक रखे हैं देखिए ज़रा। कौशल है यानी कि स्किल्स हैं, स्किल्ड मूवमेंट होंगी इसमें सारी, कौन-कौन सी, गोता लगाना, ठीक है। इसके बाद है यहाँ पर चलाना, बुनाई करना, वाद्य यंत्रों को बजाना, नृत्य करना, खोदना, तैरना, स्केटिंग करना, नाव नाव खेना, ठीक है, यानी कि नाव चलाना एक तरीके से। और लास्ट है यहाँ पर सांकेतिक संप्रेषण, इंग्लिश में कहेंगे आप इसको सिंबॉलिक कम्युनिकेशन और नॉन डिस्कसिव कम्युनिकेशन, यानी कि इसमें पूरी तरीके से संप्रेषण नहीं किया जाता, कम्युनिकेशन नहीं किया जाता, बल्कि संकेत दिए जाते हैं। तो इसमें कौन-कौन सी चीज़ों को रखा है रॉबर्ट मिलर ने, मुस्कुराना, नकल उतारना, चित्रांकन करना, खड़ा होना, भाव भंगिमा बनाना, बैठना, चिढ़ाना, दिखावा करना, ठीक है, संकेत हैं ये। चलें तो एक बार और रिवाइज कर लेते हैं फटाफट से। सबसे पहले था इसमें सहज क्रियात्मक अंग संचालन, इसमें अंग संचालन से संबंधित सारे कार्य सूचक थे। सेकंड था यहाँ पर आधारभूत अंग संचालन, इसमें भी थे, ठीक है। इसमें क्या क्या था, पकड़ना, चलना, दौड़ना, पहुंचना, पीना, घुटनों के बल चलना, तो इसमें सारी एक्टिविटीज़ आ जाएंगी जिसमें कि अंग संचालन हो रहा है। शारीरिक योग्यताएं में ये आ जाएगा सब, ठीक है। प्रत्यक्षीकरण योग्यताएं जिसमें परसेप्शन होता है, कौशलयुक्त इसमें कौशल आएंगे विशेष रूप से, देखिए। और लास्ट था इनका सांकेतिक संप्रेषण, तो इसमें संकेत ही दिए जाते हैं, कार्यसूचक आप देख सकते हैं। चलिए अब हम पढ़ेंगे रॉबर्ट मैगर के बारे में। तो रॉबर्ट मिलर जो थे वो अलग थे, रॉबर्ट मैगर एक अलग हैं, ठीक है। इन्होंने व्यवहारिक उद्देश्यों का वर्गीकरण किस तरीके से किया है उस चीज़ को हम समझेंगे बारी बारी। तो शिक्षण उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने की रॉबर्ट मैगर की विधि, तो यहाँ से रीड करना शुरू करेंगे। रॉबर्ट मैगर ने सर उन्नीस सौ बासठ में, देखिए इन्होंने भी उन्नीस सौ बासठ में विधि दी है, ठीक है। तो उन्नीस सौ बासठ में अभिक्रमित अनुदेशन के क्षेत्र में शैक्षिक उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने को विशेष महत्व दिया, ठीक है। अभिक्रमित अनुदेशन इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव एक तरीके से। तो मैगर ने ज्ञानात्मक तथा भावात्मक पक्षों के उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने का प्रयास किया, ठीक है।
क्या हुआ था कि जो रॉबर्ट मिलर थे उन्होंने भावात्मक और ज्ञानात्मक उद्देश्यों के बारे में बात नहीं की थी, वो केवल और केवल क्रियात्मक उद्देश्यों पर बात करते हैं, जबकि रॉबर्ट मैगर बात करते हैं ज्ञानात्मक और भावात्मक पर, ठीक है। और bloom taxonomy को सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण इसलिए माना जाता है क्योंकि उसमें तीनों ही पक्षों को लिया था ब्लूम ने, ठीक है। कौन-कौन से? ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक। तो चलिए वापस आते हैं मैगर पर। तो मैगर ने ज्ञानात्मक और भावात्मक पक्षों के उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने का प्रयास किया। मैगर ने उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने के लिए bloom taxonomy को आधार बनाया, ठीक है, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया सबसे अप्रोप्रिएट bloom taxonomy ही थी, ठीक है। ब्लूम का वर्गीकरण बहुत ही महत्वपूर्ण है, पेपर में भी पूछा जाता है अक्सर, और चाहे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं, कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको हमेशा देखने को मिलेगी bloom taxonomy. चलें, तो मैगर ने प्रत्येक उद्देश्य को लिखने के लिए कार्यसूचक क्रियाओं का प्रयोग किया। अब जैसे मिलर ने दिए थे कार्यसूचक, वैसे ही मैगर ने भी दिए हैं। तो सबसे पहले इनके सोपान देख लीजिए आप, इनकी विधि के, रॉबर्ट मैगर की विधि के, रॉबर्ट मैगर की विधि के। तो सबसे पहले छात्रों की विशिष्ट उपलब्धियों अर्थात अंतिम व्यवहारों जिनको विकसित करना है, शिक्षण का लक्ष्य है, उनका निर्धारण किया जाता है, ठीक है, या उनको पहचाना जाता है जिससे उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए साक्ष्य प्राप्त हों। तो सबसे पहले इसमें आइडेंटिफाई किया जाता है। क्या आइडेंटिफाई किया जाता है? बच्चों के अंतिम व्यवहार को, ठीक है। बच्चों का व्यवहार कैसा है, जब तक आप बच्चों को नहीं जानेंगे तो उनको कैसे पढ़ाएंगे, सोचिए ज़रा। तो पहला जो इनका सोपान है वो यही कहता है कि बच्चों के व्यवहार को, टर्मिनल बिहेवियर को जिसे विकसित करना है, शिक्षण का लक्ष्य है, उसका निर्धारण किया जाए, ठीक है। सेकंड ये कहते हैं वांछित व्यवहारों की परिभाषा तथा व्याख्या इस प्रकार की जानी चाहिए जिससे कि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो कि छात्र वांछित व्यवहार कर सकें। सबसे पहले आपने उद्देश्यों का निर्धारण किया जिनकी प्राप्ति की जानी है, ठीक है। इसके बाद जो वांछित व्यवहार यानी कि जो एक्सपेक्टेड, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं बच्चों से, ठीक है, उस प्रकार से परिभाषा और व्याख्या दी जानी चाहिए जिससे कि बच्चे जो हैं वो उस तरीके का व्यवहार कर सकें जैसा कि आप उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तीसरा इनका महत्वपूर्ण सोपान है निष्पत्ति के वांछित मानदंड का विशिष्टीकरण निर्धारण किया जाना चाहिए जिससे वह मालूम हो जाए कि छात्रों में कम से कम कौन सा और किस सीमा तक का व्यवहार है, ठीक है। यहाँ पर वांछित मानदंड का विशिष्टीकरण कर देते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपने क्या किया था, उद्देश्य निर्धारित किए। उसके बाद आपने बच्चों के समक्ष ऐसी व्याख्या प्रस्तुत की जिससे कि वांछित व्यवहार हो सके। अब जो व्यवहार आया है उसके मानदंड का विशिष्टीकरण करने का कार्य होता है, ठीक है, थर्ड पॉइंट में। चलिए इतना आपको क्लियर हो गया और इसको नोट कर लेना आप साथ के साथ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
आगे है इसमें list of action verbs for cognitive domain. तो सबसे पहले बात कर रहे थे ज्ञानात्मक पक्ष की, तो इन्होंने क्या क्या कार्यसूचक दिए हैं। देखिए जो इनके ये हैं कार्यसूचक वो ब्लूम के आधार पर हैं, ठीक है। ब्लूम का जो वर्गीकरण था उसी को आधार बनाकर इन्होंने कार्यसूचक प्रस्तुत किए हैं। समझते हुए चलेंगे। सबसे पहले था उसमें ज्ञान, ठीक है। तो ज्ञान में कौन कौन से कार्यसूचक रखते हैं, लिखते जाइए। परिभाषा देना, नाम देना, प्रत्यास्मरण करना यानी कि रिकॉलिंग, पहचानना, प्रत्याभिज्ञान करना यानी कि रिकॉग्नाइज करना, पहचानना, ठीक है, और सूची देना। आप इसको अलग अलग तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है, और इस तरीके से भी लिख सकते हैं, लेकिन मतलब वही होना चाहिए। लिखना, मापन करना, रेखांकित करना, कथन देना, पुनः उत्पादन करना और लेबल लगाना। तो ये सारी चीज़ों को रखा है रॉबर्ट मैगर ने ज्ञान के अंतर्गत, ठीक है। आगे है इसमें बोध। बोध में कौन कौन सी चीज़ें हैं, देखिए, व्याख्या करना, बदलना, वर्गीकरण करना, विभेद करना, ठीक है, और संकेत करना, प्रतिपादन करना, सारांश देना, चयन करना। दूसरी तरफ आप देखेंगे तो आपको इसमें दिखेगा उदाहरण देना, अनुवाद करना, रूपांतरण करना या रूपांतर करना, निर्णय लेना, प्रतिनिधित्व करना, अर्थापन करना, पहचानना, नाम देना या न्याय करना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बोध के अंतर्गत रखी हैं। इसके बाद आता है प्रयोग। प्रयोग में क्या क्या है, प्रदर्शित करना, पूर्व कथन करना, जांच करना, बदलना, गणना करना, निर्माण करना, चयन करना, खोज करना, पाना, खोजना, उल्लेख, व्याख्या करना, स्थापित करना, समाधान करना, प्रयोग उपयोग करना, चुनना, संचालित करना, निर्माण करना, बनाना, गणना करना, उत्पन्न करना, संशोधित करना, परिपालन करना, उदाहरण देना, ठीक है। तो ये प्रयोग से संबंधित है। इसके बाद आता है अगला विश्लेषण। विश्लेषण में आ जाएगा विश्लेषण करना, चयन करना, विभेद करना, आलोचना करना, पुष्टि करना, पहचानना, निर्णय लेना, समाधान करना। और विश्लेषण में ही है ये वाला भी, इंगित करना, निष्कर्ष निकालना, अलग करना, तुलना करना, विभाजन करना, अंतर बताना, संबंधित करना। अगर बात करें संश्लेषण की तो इसमें आ जाएगा चयन करना, संश्लिष्ट करना, ठीक है। और विश्लेषण में है निष्कर्ष देना, तर्क करना, वाद विवाद करना। विश्लेषण नहीं, संश्लेषण में, ठीक है, क्योंकि विश्लेषण से अगला जो पद है वो है संश्लेषण। I repeat, इसमें आएगा चयन करना, संश्लिष्ट करना, ठीक है, निष्कर्ष देना, तर्क करना, वाद विवाद करना, व्यवस्थित संगठित करना, सारांश देना, सिद्ध करना, समानीकरण करना, समन्वित करना, संबंधित करना, संक्षिप्त करना, प्राप्त करना, परिणाम निकालना, मिलाना, संयुक्त करना, पुनर्कथन देना।
इसके बाद है ज्ञानात्मक पक्ष का मूल्यांकन, ठीक है। तो मूल्यांकन में कहते हैं निर्णय देना, मूल्यांकन करना, पहचानना, चिन्हित करना, आलोचना करना, दूर रहना, करना या टालना, बचाव प्रतिवाद करना, संबंधित करना, जांच करना, ठीक है। आगे है इसमें संबंध स्थापित करना, चुनना, तुलना देना, तुलना करना, निष्कर्ष देना, अभिज्ञान करना, समर्थन करना, चयन करना, गलती खोजना। तो ये मूल्यांकन की क्रियाएं सारे, ठीक है, मूल्यांकन के कार्यसूचक हैं। तो अभी तक हमने डिस्कस किया है इनका ज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्यों के कार्यसूचक, ठीक है। अब रॉबर्ट मैगर का ही है ये, और अब ये बात करेंगे भावात्मक पक्ष के उद्देश्यों के लिए कार्यसूचक इन्होंने कौन-कौन से दिए हैं। तो देखिए ये भी ब्लूम के वर्गीकरण के आधार पर है। तो कहने का मतलब है जो ब्लूम की टेक्सोनॉमी है और रॉबर्ट मैगर की टेक्सोनॉमी है वो लगभग लगभग सेम ही है, ठीक है। तो आग्रहण करने में ये कहते हैं कि सुनना, स्वीकार करना, प्रत्यक्षीकरण करना, चाहना, पसंद करना, आग्रहण करना, ग्रहण करना, चयन करना, पूछना, ध्यान देना, पकड़ना, प्रयोग करना, पक्ष लेना, अवलोकन करना, निरीक्षण, सावधान होना, खोजना, पहचानना, अनुसरण करना, नाम देना, ठीक है। इसके बाद आग्रहण हो गया। हमने बहुत ही अच्छे से पढ़ा है ब्लूम को, इसलिए मैं कह रही हूँ वो वीडियो को ज़रूर देख लेना, उसके बाद ही ये देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। अगला है इसमें अनुक्रिया, प्रतिक्रिया करना। तो इसमें आ जाएगा उत्तर देना, विकसित करना, चयन करना, कथन करना, सूची बनाना, लिखना, पूरा करना, वाद विवाद करना, सहायता करना, लेबल देना, आज्ञा पालन करना, अभ्यास करना, सहायता करना, प्राप्त करना, परिणाम निकालना, नाम देना, उपस्थित करना और आलेखन करना। अगर स्पीड थोड़ी ज़्यादा हो जाए तो वीडियो को रोककर आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अगला इनका पद था अनुमूल्यन, ठीक है, जो कि bloom taxonomy में भी है भावात्मक पक्ष के अंतर्गत। तो इसमें आ जाएगा स्वीकार करना, भाग लेना, संकेत इंगित करना, प्रभावित करना, पहचानना, वृद्धि करना, निर्धारण करना, पूरा करना, विभेद करना, अभिरुचि का क्रम देना, ध्यान देना, सुनना, चुनना, प्रदर्शित करना और विकसित करना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। ये अगला है अवधारणा, ठीक है, इसे विचारण का नाम भी दे सकते हैं आप। तो अवधारणा में क्या क्या चीज़ें आएंगी? संबंध स्थापित करना, विभेद करना, विश्लेषण करना, तुलना करना, प्रदर्शित करना, संकेत करना, संबंधित करना, समन्वय स्थापित करना, जोड़ना, परिवर्तित करना, पूरा करना, विकसित करना, सह संबंध स्थापित करना, बनाना, पाना, सामान्यीकरण करना। व्यवस्थापन में क्या आ जाएगा देखिए, व्यवस्था करना, सह संबंध स्थापित करना, निर्णय करना, संबंध स्थापित करना, चयन करना, निश्चित करना, रूप देना, बनाना, समन्वित करना, योजना बनाना, संश्लेषण करना, संश्लेषित करना और तैयार करना। बात करें अगर चारित्रीकरण की तो इसमें आ जाएगा स्वीकार करना, दोहराना, बदलना, परिवर्तित करना या परिवर्तन करना, विकसित करना, प्रदर्शित करना, पहचानना, हल करना, विभेद करना, निर्धारण करना, निश्चय निर्णय लेना, पुनरावृत्ति करना, समन्वित करना।
तो यहाँ पर हमने रॉबर्ट मैगर के उपागम को भी पढ़ लिया। अब हम इनके बारे में पढ़ेंगे कि देखिए आपको पता है कोई भी उपागम होता है तो उसकी कोई ना कोई लिमिटेशंस तो होती हैं। तो रॉबर्ट उपागम की क्या क्या लिमिटेशंस है उस पर हम एक नज़र डाल लेते हैं। तो देखिए limitations of Robert Mager approach, केवल ज्ञानात्मक व भावात्मक उद्देश्यों को ही व्यवहारिक रूप में व्यक्त करने की विधि विकसित की है इन्होंने, ठीक है। किसको छोड़ दिया? क्रियात्मक को छोड़ दिया इन्होंने, कौशलात्मक, मनोगत्यात्मक जो भी आप कहें उसको छोड़ दिया इन्होंने। तो सबसे बड़ी कमी इनके उपागम की यही है। इस विधि में कार्य क्रियाएं पर ज़्यादा महत्व दिया गया है, परंतु छात्रों की मानसिक प्रक्रियाओं का ध्यान नहीं रखा जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर यह विधि एस आर यानी कि स्टिमुलेशन और रिस्पॉन्स पर अधिक बल देती है, परंतु अधिगम की बहुत सी क्रियाओं पर यह लागू नहीं होती, ठीक है। ज्ञानात्मक व भावात्मक उद्देश्य दोनों की बहुत सी कार्य क्रियाएँ समान हैं, जिससे भ्रम उत्पन्न होता है। अगला है इसमें यह विधि अभिक्रमित अनुदेशन के क्षेत्र में ज़्यादा सिद्ध हुई है। तो यहाँ पर आप इसकी लिमिटेशंस को भी पढ़ लीजिएगा और अगर आपको आज का हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आगे भी हम बहुत सी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन को कर लीजिए ऑन। हम मिलेंगे आपसे अगली बार, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।